हेलो बच्चों, आज हम कक्षा चार के हिंदी विषय में अध्याय दो, नमक की मिठास कहानी को पढ़ेंगे। ठीक है? इस कहानी को किसने लिखा है? के शंकर पिल्लै ने। के शंकर पिल्लै के बारे में हमने आपको पीडीएफ के द्वारा बताया है। तो आइए सबसे पहले इस कहानी को पढ़ते हैं, ठीक है? हम आपको इस कहानी का सारांश बताएँगे। आप लोग इस कहानी को कम से कम तीन बार पढ़ेंगे, ठीक? कहानी का सारांश बताने के बाद हम इस कहानी से क्या शिक्षा हमें प्राप्त हुई है हम वो जानेंगे, ठीक? तो बहुत समय पहले एक राजा थे, वे अपने ऊपर बहुत घमंड करते थे, ठीक है? हमेशा उन्हीं लोगों के पास बैठते थे जो उनकी प्रशंसा करते थे, जो उनकी तारीफ़ करते थे, ठीक है? सब लोगों के मुँह से अपनी तारीफ़ सुनकर राजा खूब खुश होते थे। फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि चलो हम अपनी बेटियों से जानते हैं कि उनकी आ, क्या जो है सोच है हमारे प्रति। तो अपनी तीनों बेटियों को बुला के वो उनसे पूछा कि बेटी सभी लोग बारी बारी से बताइए कि आप हमें कितना प्यार करते हो। तो उनकी तीनों बेटियों जो है आईं। सबसे बड़ी बेटी बताती है कि आ, पापा मैं आपको इतना प्यार करती हूँ जितना आसमान फैला हुआ है और जितना सोना शुद्ध होता है मैं उतना प्यार करती हूँ। अब भाई बड़ी बेटी का उत्तर सुन के आसमान और सूरज की तुलना और सोने की तुलना सुनकर राजा बहुत खुश हुए। फिर उन्होंने दूसरी बेटी से पूछा कि बेटी तुम बताओ। तो दूसरी बेटी भी कहती है कि पापा मैं उतना प्यार करती हूँ जितना अपने प्राण से प्यार करती हूँ। अब भाई दूसरी की भी बात सुनकर खूब राजा खुश हुए। अब तीसरी की बारी आती है जो सबसे छोटी बेटी थी, वो बहुत शर्मीली थी। फिर उसने जो है बताया कि आ, पापा मैं उतना प्यार करती हूँ आपसे जितना एक बेटी को पिता से करना चाहिए। अब राजा कहा कि है ये कैसा जवाब हुआ, बेटा खुल के बताओ। तो उसने कहा जितना नमक से आप और हम प्यार करते हैं उतना हम आपसे प्यार करते हैं। अब राजा कहे कि ये तो नमक जो है पैंतीस रुपये चालीस रुपये किलो, इतना कम कीमत मेरे मेरा लगा दिया इसने। तो राजा को गुस्सा आ गया कि मेरी इतनी कम कीमत लगा दी, ठीक है, इसका मतलब तो मुझे प्यार ही नहीं करती। अब उस अपनी तीसरी बेटी से राजा जो है अप्रसन्न हो गए और फिर रिश्ता भी तोड़ना शुरू कर दिया। और जो है उसको कोई ना कोई सज़ा देने की सोचते थे हमेशा। अब भाई राजकुमारियाँ तीनों बड़ी हो गईं। अब पहली बड़ी बेटी का और दूसरे नंबर की बेटी का राजा ने अच्छे से अच्छे राजा राजकुमार को देख के उसकी शादी कर दी, ठीक है। अब समय बीतता गया तो छोटी बेटी भी बहुत बड़ी हो गई। फिर रानी साहिबा जो है बोली कि राजा जी, बिटिया बड़ी हो गई है, इसकी भी शादी कर दीजिए। तो राजा जो है वहीं पे एक भिखारी से, गली में भिखारी जा रहा था, उसी से अपनी बेटी का जो है विवाह कर दिया। अब छोटी बेटी जो है भिखारी के साथ उसकी शादी हो गई। राजा खूब प्रसन्न हो रहा था कि ये बेटी मुझको नमक से मेरी तुलना की थी, इसलिए चलो इसको भिखारी ही से ही शादी कर दिया। राजा अपना बदला भी ले लिया। लेकिन जो राजकुमारी थी वो बहुत ही साहसी थी, बहुत परिश्रमी थी, बहुत साहसी थी, ठीक है। वह अपने पति के बारे में, उस भिखारी पति के बारे में पहले जाना कि ये क्या करता था, कैसे था, ठीक है। फिर उसने और साथ ही साथ क्या किया, उसने साथ ही साथ शहर के बाहर एक झोपड़ी बना के उसी में रहना शुरू कर दिया दोनों लोग, ठीक है। और कुछ किराए पर जो है ज़मीन ले ली और उसमें खेती करने लगे। खेती करते करते उनके पास कुछ पैसे इकट्ठे हो गए तो फिर और ज़मीन ले ली, उसमें खेती करने लगे। उसके बाद कुछ समय बाद ऐसा हुआ कि बहुत ज़्यादा खेत हो गया उन सब के पास, और बहुत ज़्यादा खेत होने के साथ साथ उनके पास पैसा भी खूब होने लगा। तो अब बहुत बड़ा बड़ा उन्होंने ज़मीन हर जगह ले ली, बहुत बड़े बड़े बंगले बना लिए, ठीक है, राजमहल जैसा। उसके बाद फिर इन्होंने क्या किया, कई सारे जो है ऐसे ऐसे घर बनाए जैसे उसमें सुविधा सारा राजा महाराजा जैसा हो। अब छोटी बेटी ने जो है ये सोचा कि चलो हम अब पापा को बता ही देते हैं नमक का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो एक दिन खूब जो है सभी को निमंत्रण भेजा, जितने भी बड़े लोग थे, राजा महाराजा थे, और अपने पापा को भी उसने निमंत्रण भेजा। अब राजा जो है निमंत्रण स्वीकार करके चले आए, लेकिन राजा को ये नहीं पता था कि उनकी उनका निमंत्रण जो आया है वो उनकी छोटी बेटी के यहाँ से आया है। अब भाई बड़े से घर में गए, महल में, वहाँ पे राजा महाराजा जैसा ठाट बाट था, ठीक है। चारों तरफ नौकर चाकर उस छोटी बेटी के थे, और छोटी बेटी जो थी वो अपना मुँह जो है घूंघट से छिपा के रखी थी। सभी को भोजन पे बिठाया गया। अब राजा के पास जो है ऐसी थालियाँ, थालियों में, ऐसी कटोरियों कटोरियों में जो है खाना दिया गया जिसमें नमक ही नहीं डाला गया था। ठीक है, बाकी सब में नमक पड़ा था। अब सभी लोग जो है खूब चाव से खा रहे थे। अब राजा ने सारे जो है कटोरी को चेक किया, किसी में नमक नहीं। अब राजा जो है गुस्से में आ गए कि बिना नमक का खाना मुझको खिला रही हो। इतने में भी राजकुमारी ने क्या किया, अपना घूंघट उठाया, कहा देख लीजिए पिताजी, नमक के बिना आपका जीवन कितना अधूरा है, आप खाना तक नहीं खा सकते हैं, उसी नमक जितना मैं आपको प्यार की थी। अब राजा को जो है अपनी गलती का एहसास हो गया, ठीक है, और उन्होंने अपनी बेटी से क्षमा मांगी कि अब से जो है मुझे बेटा आपका प्यार मुझे पता चल गया, ठीक है, मैं ही मूर्ख था, ठीक, मुझे माफ़ कर दो, माफ़ी मांगी। उसके बाद फिर राजा ने अपनी गलती को स्वीकार करते हुए उन्होंने क्या किया, अपनी छोटी बेटी को ही अपना राज दे दिया, उन छोटी बेटी और उसके पति को, और दोनों से क्षमा मांगी। ठीक है बच्चों, ये यहीं पे कहानी समाप्त होती है। उसके बाद कहानी के बाद शब्दार्थ दिया गया है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा और याद भी कर लीजिएगा और अपने कॉपी में जो है उस शब्द और अर्थ को लिख भी लीजिए। तो आइए अंत में देखते हैं कि इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिली कि समाज, हाँ, इस सोसाइटी में, इस समाज में हमें चाहे जितनी तकलीफ़ें मिले, हमें उनसे पीछे नहीं हटना चाहिए, हमें उनका डट के सामना करना चाहिए और सच्चे मन से, ईमानदारी से काम करना चाहिए, परिश्रम करना चाहिए। परिश्रम करने वालों की कभी हार नहीं होती है। ठीक है, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिली है। ठीक है बच्चों, अब ये कहानी यहीं पे समाप्त होती है। आप लोग इस कहानी को कम से कम तीन बार पढ़िएगा। ठीक है, thank you.